हेलो स्टूडेंट्स, तो आज हम करेंगे Exercise 12.1 का Question number 12। तो Question number 12 क्या कहता है, cost of a dozen pen is rupees 180। तो यहाँ पे कह रहा है कि एक डजन पेन की जो कॉस्ट है वो क्या है, 180 रुपीज। और आगे कहता है and cost of 8 ball pens is rupees 56। और जो 8 बॉल पेन्स हैं उसकी कॉस्ट कितनी है, 56। Find the ratio of the cost of the pen to the cost of a ball pen. तो हमें Ratio फाइंड आउट करना है एक पेन की और एक बॉल पेन का। पहले तो हम यहाँ पे डजन को समझ लेते हैं। डजन क्या होता है, 1 डजन is equals to होता है 12। ये चीज़ हम याद रखेंगे, एक डजन में 12 होता है और इसको हिंदी में बोलते हैं दर्जन। ठीक है, तो यहाँ पे सॉल्यूशन में हम किस तरह से लिखेंगे, पहले हम क्या करते हैं, इसका हमें एक पेन की कीमत निकाल लेनी है, ठीक है, दोनों के लिए। तो यहाँ पे लिखेंगे आ डजन, ये क्या है हमारा 12 pens is equals to rupees 180। तो 12 पेन्स की जो कॉस्ट है वो क्या है, 180 है। और क्या दे रखा है, 8 बॉल पेन्स, और 8 बॉल पेन्स जो है उनकी कॉस्ट क्या दे रखी है, रुपीज 56। तो यहाँ पे हम क्या करते हैं, 1 पेन की कॉस्ट निकाल लेते हैं और 1 बॉल पेन की कॉस्ट निकाल लेते हैं। तो यहाँ पे लिखेंगे हम cost of 12 pens is equals to क्या दे रखी है, 180। ठीक है, उसके बाद में cost of 1 pen, 1 pen की कॉस्ट क्या आ जाएगी, रुपीज 180 अपॉन 12। ये जो इधर 12 था इसको हम डिवाइड कर देंगे। तो यहाँ पे अगर हम 180 को 12 से डिवाइड करें तो यहाँ पे पहले हम क्या करते हैं, डायरेक्टली डिवाइड कर लेते हैं 12 से 180 को। 12 वन ज़ा 12 हो जाएगा, यहाँ पे 8 में से 2 जाएगा 6 बचेगा, 1 में से 1 कुछ नहीं बचेगा, और इस 0 को उतार लेंगे ये आ जाएगा 60, तो ये हो जाएगा 12 फाइव ज़ा 60, तो ये कैंसिल हो जाएगा। तो ये हमारा क्या बचेगा, 15। तो यहाँ पे लिखेंगे रुपीज़ 15। तो एक पेन की जो कॉस्ट है वो है 15 रुपीज़। आगे आते हैं, नेक्स्ट क्या दे रखा है, cost of 8 ball pens. 8 ball pens की कॉस्ट क्या दे रखी है, फिफ्टी सिक्स, तो यहाँ पे लिखेंगे rupees fifty six. Cost of one ball pen, तो वन बॉल पेन की कॉस्ट क्या आ जाएगी हमारी, रुपीज फिफ्टी सिक्स को एट से डिवाइड कर देंगे, तो यहाँ पे डिवाइड कर लेते हैं फिफ्टी सिक्स को एट से। एट, एट का अगर हम टेबल पढ़ें तो एट सेवन ज़ा फिफ्टी सिक्स, तो यहाँ पे सेवन टाइम्स जाएगा, तो यहाँ पे आएगा हमारा रुपीज सेवन। तो यहाँ पे एक नॉर्मल पेन की जो कॉस्ट है वो फिफ्टीन है और एक बॉल पेन की जो कॉस्ट है वो सेवन रुपी है। हमें Ratio फाइंड आउट करना है, तो यहाँ पे हम लिखेंगे कॉस्ट ऑफ आ पेन, नीचे लिखेंगे cost of a ball pen. Pen की कॉस्ट कितनी दे रखी है, रुपीज फिफ्टीन, और बॉल पेन की कॉस्ट दे रखी है रुपीज सेवन। अब यहाँ पे ये फिफ्टीन और सेवन इनमें से कोई भी नंबर कॉमन नहीं है जिसको हम डिवाइड कर सकें, तो इसका मतलब यही हमारा सिंपलेस्ट फॉर्म हो जाएगा। तो इसको लिखेंगे फिफ्टीन Ratio सेवन, ये हमारा आंसर आ जाएगा। क्वेश्चन समाप्त। नेक्स्ट लेक्चर में करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चंस। आज के लिए बस इतना ही।